आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग ये बोलते हैं कि क्या Face Wash से भी हमारा रंग साफ हो सकता है, हमारे चेहरे के दाग धब्बे हट सकते हैं। तो ये वीडियो उनके लिए ओपन चैलेंज है, क्योंकि यहाँ पर मैं लाइव आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि सिर्फ चेहरे को धोने से, चेहरा वॉश करने से आप अपने चेहरे के दाग धब्बों को हल्का कर सकते हैं, जितने भी ब्रेकआउट्स, पिंपल, acne के निशान हैं उनको रिमूव कर सकते हैं, चेहरे की रंगत को निखार सकते हैं, अपना स्किन टोन लाइट कर सकते हैं। जी हाँ, रोज़ ना बनाना है, ना पीसना है, ना घोलना है, इसको बनाकर किसी भी ग्लास कंटेनर में स्टोर कर देना है और जितने दिन चाहे आप यूज़ कर सकते हैं इस homemade face wash को, जो कि आपके चेहरे के डेड सेल्स को हटाएगा। उसी के साथ अगर आपके चेहरे पर काले निशान है ना तो उनको भी हल्का करेगा। इसको अगर आप रोज़ डेली इससे अपना चेहरा धोते हैं, सिर्फ दो मिनट के लिए अपने चेहरे पर आपने इसको रब करना है, बहुत ही गजब के रिजल्ट्स आपको मिलेंगे इस homemade face wash को यूज़ करने से, क्योंकि इसमें हमने ऐड किया है विटामिन सी। विटामिन सी हम सभी जानते हैं कि हमारे एजिंग साइंस को डिले करता है, हमारे चेहरे की रंगत को निखारता है, रिंकल्स, फाइन लाइंस को रिमूव करता है, डार्क सर्कल्स को दूर करता है। जी हाँ, तो चलिए इस मैजिकल Face Wash को जाने के लिए, इसके अरोमा को फील करने के लिए आपको इस वीडियो को करना है लाइक, चैनल को करना है सब्सक्राइब विद बेल आइकन और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। और आपने क्या करना है, दो चम्मच चावलों को आपने एक घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए सोक करके रखना है और इसका जो मिल्की सा पानी है ना, इसको आपने फेंकना नहीं है। फर्मेंटेड जो राइस वाटर होता है ना, वो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को, रिंकल्स को रिमूव करने के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है। और आपने लेना है एक संतरा, या फिर आप यहाँ पर नींबू को यूज़ भी कर सकते हैं। हमें चाहिए विटामिन सी का कोई भी एक सोर्स। मैंने इसको पील कर लिया है, हल्का हल्का सा आपने सिर्फ ऑरेंज पार्ट को निकालना है, वाइट वाला जो ये हिस्सा है ना, कोशिश करें कि ये कम से कम आए। वैसे इसका कोई नुकसान नहीं है और फ़ायदा भी कोई नहीं है। तो आप कुछ इस तरह से छिलकों को उतार लीजिए नाइफ़ की हेल्प से। आप नींबू के छिलकों को भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने संतरे का जो पील है उसको यूज़ किया है। और सबसे पहले हमने लिया था सोक किए हुए चावल पानी के साथ, और विटामिन सी के लिए लिया है हमने संतरों का छिलका। और तीसरा आपने लेना है दो चम्मच शुगर, जो नॉर्मल चीनी हम अपने घर में यूज़ करते हैं उसको लेना है। और इन सारी चीज़ों को आपने किसी ब्लेंडर जार में डाल देना है, क्योंकि हमने इसका एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी करना है। जितना ज़्यादा आप इसको ब्लेंड करेंगे ना, उतनी इसकी जो न्यूट्रिशंस हैं वो आपको मिल पाएंगी। और इसको आपने ट्रांसफ़र कर लेना है एक बाउल में, और इसमें हम एक से दो चीज़ें और ऐड ऑन करेंगे इसकी प्रॉपर्टीज़ को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए। दो चम्मच डाल देना है आपने बेसन, ये एक नेचुरल क्लेंजर है, एक सोप की तरह आपके चेहरे पर काम करेगा। और एक चम्मच डालेंगे हाइड्रेशन के लिए हनी। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है कि चेहरा धोने के साथ ही आपके चेहरे पर खिंचा खिंचा सा होने लगता है, ड्राइनेस आ जाती है, तो आप एक चम्मच कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं। मेरी स्किन नॉर्मल है, मुझे इतनी ड्राइनेस नहीं होती क्योंकि मैं अपना Skincare बहुत अच्छे से करती रहती हूँ, तो इसी वजह से मैंने एक से डेढ़ चम्मच इसमें एलोवेरा जेल को ऐड किया है। सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और एक कांच के साफ सुथरे बर्तन में आपने इसको स्टोर कर देना है। कोशिश करें कांच का बर्तन ही हो, प्लास्टिक में ना स्टोर करें तो अच्छा होगा। आप इसको और ज़्यादा लंबे टाइम के लिए सेव कर सकते हैं। कम से कम ये सात से आठ दिन के लिए आपका सेफ रहेगा। अगर आप इसको फ्रिज में रखते हैं तो दस दिन तक आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए, आपका मैजिकल Face Wash बनकर रेडी है। जब भी आप चेहरा धोएं, इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी हाथों पर लेकर हल्के हाथों से अपने चेहरे पर रब कीजिए। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप इसको छान कर भी स्टोर कर सकते हैं ताकि इसके जितने ग्रेनुअल्स हैं वो निकल जाएं। अदरवाइज आप इसको एज इट इज़ यूज़ करेंगे ना तो आपके चेहरे को ये एक्सफोलिएट करेगा, स्क्रब करेगा, जिससे डेड स्किन सेल्स उतरेंगे। इसको आप अपने हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं। बस आपने एक चम्मच नारियल का तेल एड ऑन करना है जिससे कि आपके चेहरे हाथ पैरों की रफनेस दूर हो। तो अच्छी तरह से रब कीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो 10 मिनट के लिए एज इट इज़ रहने दीजिए और पानी से धो दीजिए। आप देखेंगे कि लगातार इसके यूज़ करने से आपके चेहरे के दाग धब्बे हल्के हुए हैं, आपका रंग साफ हो गया है, pigmentations हैं वो हट गए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, ये Face Wash आपको यूज़ करने के बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है हमारे साथ भी शेयर कीजिएगा। रिजल्ट आपके सामने है। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Take care and bye bye.